वेल्कम टू माई यूटूब चैनल बॉनिंग कैसे हैं आप सब लोग आई होफ आपलो सब बच्चे होंगे अभी सुबह के बज़र है अच्छे और मैं भी लोग स्टार्ट करता हूं सिम्ला से आपने लाश्ट लोग दिखने होंगे आज हमारा सिंदा में तीसरा दिन है अभी हम यहां पर मैं जस्ट भी सोके उठाई हूं सोके क्या उठाऊ हूं राद बट नहीं बिल्कुल नहीं आई है कई बुरे सपने अगरे आ रहे थे इसको समझ नंयार था कि क्या हात है क्या होने वाला है या क्या होने वाला क्या नहीं होने वाला है और जो ऑच्छा होगा और अभी सुबेग एच्छे बथरी है हम आपको दिखाने की कोजिस करता हैं आफार्क में देखेर गाई पूरा मौसम खुल चुका है यह देखिए और कुछ इस तरह से अपना यहां पर बैड होता है और बाहर का आपको दिखाए और चिक्र बाहर का मौसम काफी खूब सूरत काफी अच्छा पर बाहर को जाता है जाता है निचे होटल अप्रेस परस बोलते हैं फिर निकल जाएगे कुछ तेर बाद यहां से साथ साथ आठ बज़ता आठ साथ निकल जाएंगा वे अपने नश्ट टैसनेशन पर जाएंगे और मैं आपको जल्दी बता दूंगा तो जिए विलोग को एंज्योई और आइंटल जरूर देखें इसके पिल्कुल ना करें तो यह जाएंगे घृएंगे अप्लेज कमन्ट की लाइक शैर सब्सक्राइब जरूर करें का तरहें थीक है आप लोग कमेंड को आपने करते हैं लाइक ने करते हैं शैर नहीं करते ह अब लोग को मेरे कंटेंद अच्छा नहीं लग रहे हैं इस पर चाय बनने जा रही है चाय पती और चीनियों गर मैं अडाल दी है तो चाय अपने बनेगे काली चाय बनेगे ब्लेक जिसको बोलते हैं आप लोग तो कुछ इस तरह से और उबाल आने के बाद चाय गुरा पीते हैं और चाय पीने के बाद फिर ब्रेट का नास्ता कर लेते हैं और उसके बाद राइडर्स लोग जब भी आएंगे खौन आएंगा तो निकल लेंगे आप से कुछी देर बाद और बाहर का मौसम काफी सुवाना इस टाइम पर हो रख है आप देख सकते हैं अगे दोफ खिली है काफी अच्छा मौसम इस टाइम पर यहां का ओर रख है सिम्ला में अच्छी दोफ निकली है पांच बज़े उजाला हो गया था साड़ पांबज यहां पर दोफ निकल नहीं स्टार्ट हो चुकी थी और अपने चाय भी खौल चुकी है तो करते हैं इसको बंद और मिलते हैं आप से थोड़ी देर बाद इस चाय उगरा बन चुकी है और मैं निकाल रहा हूं ब्रेट यह कल लिया था एक पैकिक तो चार पीस मैंने कल ले सब्सक्राइब नहीं है पाहड़ों में जोकी ठंड यहां पर अच्छी खासी रहती है तो चल जाती है दोते दिन और यह अपने ब्लेक टी है गाइस तो चलिए करते हैं ब्रेट कास्ट और तुछ इस तरह से अपना डिप किया ब्लेक टी में ब्रेट और काफी मस्त साही बनी है तो आप लोग भी पीजी चाहिए तो करते हैं मिलते हैं आप से सब्सक्राइब किजिए बाहर कुछ इस तरह का ही मौसम हो रखाया है तो गाइस लोग को कॉल आ चुकी है और हम निकलते हैं अभी उनको पिक अप करने के लिए होटल में और होटल से निकल जाएंगे हम फागू तो अभी टाइम हो रहा है आठ बच के सतरा मिनेट और आठ बचने वाले हैं और गाड़ी भी कोड़ इस्टार्ड हो चुकी है ठीक है ताइम आप देख सकते हैं आठ बच के सतरा मिनेट और राइडर स्लों की कॉल आ गई है तो चले चलते हैं लगे जुगा रखते हैं और निकल जाते हैं अपने नक्स डेस्टिनेशन के और ठी रस्ता यहां से नीचे का कि चलिए चलते हैं के पने रह好好 के साथ कर रिटा थोड़ी देर बाद फाई प्रस्तियोर्ट करें एक स्वहारा के क्वार्से राश्वा नेवरे और यहां सम यूटन लेंगे गैस हम पहुच है घुँक्षूरत वादियों में आप देख सकते हैं कितनी खूपशूरत वादियां इन खूपशूरत वादियों का नाम है ग्रीन वैली अगर आप सिम्ला से कुपड़ी के तरफ जा रहे हैं तो बीचना पड़ता है ग्रीन वै यहां पर काफी कम देड़ है और आप बहुता लेट आते हैं 10-11 वजे करीब आते हैं तो यहां पर आपको गाड़ी पार्ख करने की जज़े नहीं मिल पाती है चलते हैं इसीदे कुपरी और हम रुके हुए अपने फॉजी भाई के काउंटर पे और देखिए खच्चा रुग जा रहे हैं उपर कुपरी पे जो कि यहां से यात्रियों को लेकर पे जाते हैं उपर कुपरी जीडो पॉइंट तक के गाईज अभी हम फिलाल कुपरी पहु वारे है वैपिर याज आप देख रहे हैं पूरी पार्किंग यहां पर खाले पड़ी और आने और अभी तुसी गंटे में यहां की पार्किन में आपको द्रफामवा पूरी प्लेक रहेएंगी और अपने गाड़ी तक पास हम अंगाड़ी लगाकर है अब हम फाईनली पहुच चुके हैं आप खुर्वाति का और हम ने चॉकुफ़े चॉप आपर जो है मैंन रोड जो कि के चलिए आती हैै पूरा नीचे उतरा हैं और अपनी गाड़ी यहां पर खड़ी है यहां पार्क कर दिये और यह है अपना किसोर वाटी का होमस्टे ठीक है और अपनी गाड़ी कुछ इस तरह से यहां पर खड़ी है गाड़ी के बैक साइड का मैं आपको भी दिखा हूं तो काफी जवर रस्ट भीव यहां पर देखने को मिलता है यह चेक करें जाए कि काफी खूबसर नजारा हम देख सकते हैं यह देखिए यह जितने भी आपको वाइट वाइट यहां पर दिख रहे हैं गाइस यह है एपल और अभी छोटे-छोटे फल इनमें निकले हुए हैं जिसके वैसे इनको उपर से जाल डालके कवर कर रखें नेट से ताकि अगर बारिस होती है या उला गिरते हैं उला बारिस होती है तो उससे नुकसान कुछ ना पहुचे इसलिए यहां पर इस तरह से नेट उगरा यहा आप दिख रही होगी जूंग करके दिखाने कोशिश करता हूं यह देखिए बादलों के नीचे जो है पूरी बरफ वहां पर दिखाई दे रही है कुछ काफी खूबसुरत व्यूव यहां से देखने को मिलता कि सोरवाटी का फागू हो मिष्टे से देखिए कितना जवरस देखने में और ज्यादा काफी खूबसुरत लगते हैं तो अभी फिलाल हमने यहां पर चेक इन कर लिया है और बस यह है तो आज हमने पिलाल कहीं जाना है ने और कल निकल जाएंगे यहां से सीथे कस और मनेकरन मनाली के लिए तो आप जो मैं आपको बहुत कुछ देर पहले बताया था ओला बारिस तो ही देखिए ओला गिन में स्टार्ट हो चुके हैं आप देख सकते हैं कितने सारे सब्सक्राइब नेट लगा रखें सीरे वेज़ लगा रखें ताकि जो फूर्ट छोटा छोटे निकल रहें उनमें नुकसान ना हो और यह देखिए यह सामने ओला यहां पर इस ओला बारिस के यहां पर सारे ओले यहां पर खटे हो चुके हैं और काफी खुशुरत नजारा इस टाइम पर यहां से देखने को मिल रहा है और सामने पहाड़ों के देखें कितनी खुशूरती लिखाई दे रही है वहां पहाड़ों में भी द्रोप में दर आ रही है और इस साइट देखेंगे तो इस ताइए चार और बाहर बारिस अभी सब्सक्राइब कर लिए और है करते हैं रहा है और कितने वजह निकलेंगे और वहां पहुंचेंगे रूट कैसा रहेगा काफी लंबा ऊदाया तो यहीं पर आयूप के आपको वीडियो पसंद आही होगी वीडियो पसंद आई तो लिए और जितने भी नही लोग हमारे इस कर लिजिए कर लिजिए और प्रेश करती यह ताकि आने वाली नहीं वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँश सकें और अपने याड दोस्तों को अपने फैमली में में बता हैं और वीडियो सेयर करें उनको भी स्क्राइब परने के लिए बोलें लाइक करें कमेंट करके माता दी, हर हर महादे